नमसे दोस्तों मेरा नम मनीशा भरानी है और मेरी चैनल में आपका स्वागत है स्ट्रॉबेरी अभी बहुत ही अच्छी आ रही है और आज मैं आपको स्ट्रॉबेरी में से क्रश सिखाने वाली हूँ मैं आपको पूरे tips और tricks के साथ में ये crush के recipe सिखाने वाली हूँ जिसे आप एक साल से भी जादा store कर सकते हैं तो चलिए strawberry crush बनाना शुरू करते हैं मैंने ये half kg strawberry ली है और half kg strawberry लेकि मैंने उसको टुकडों में काट लिया है अभी मैं आपको strawberry को हम कैसे preserve करेंगे वो दिखाऊंगी half kg strawberry है तो मैंने पाव किलो शक्कर ली है मेरी strawberry थोड़ी से sweet है अगर आप strawberry लाते हैं और वो खटी निकली तो आपको करीबन 400 gram sugar लेना है half kg strawberry पाव किलो शक्कर अगर आप half kg strawberry ले रहे हैं तो आपको सिफ एक ही pinch citric acid लेना है citric acid बहुत important है आप उसको avoid नहीं कर सकते अब हम सारी सामगरी को gas पर तेज आज पर cook करेंगे आप इसको लगातार चलाते रहें जैसे ही शक्कर melt हो जाएगी उसके बाद हम आज को fast कर देंगे दोस्तों आप यह देख सकते हैं यह शक्कर पिगल चुकी है जब शक्कर पिगल जाए तभी आप आज को तेज कीजिए दोस्तों आप देख सकते हैं शक्कर पिगल चुकी है अब मैं आज को तेज करती हूँ और इसे हम 2-3 मिनिट के लिए cook करेंगे आपको बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डालना है दो से तीन मिनिट हो चुके है अब मैं आज को बन कर देती हूँ अब हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे महुत दरण है आप सब संबाल के इसको करना जबी भी बनाओगे तभी अब हम इसे हलका सा बीट कर लेंगे आपको इसको बिल्कुल भी ज़्यादा प्रश नहीं करना है अब ये जो हमने प्रश किया है वो मिश्रन को हम कडाई में वापस ले लेंगे आप देख सकते हैं थोड़ा पल्प है और थोड़ा सा ने गेवी बना लिया है थोड़ा सा मैंने उसको पीस लिया है मैं हमेशा अपने घर में ऐसे ही बनाती हूँ अब हम इसे तेज आज के उपर से 2-3 मिनिट के लिए कुक करेंगे दोस्तो ये रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं ये काफी ठीक हो चुका है अब मैं इसे ठंडा कर लेती हूँ दोस्तो जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसको एर टाइट कंटेनर में भरके फ्रीज में रख दीजिए ये करीबन 6 मेहने तक बहुत अच्छा रहता है और अगर आपको इसको लंबा स्टोर करना है तो आप इसको फ्रीजर में डाल दीजिए देड़ साल तक ये खराब नहीं होता है आप इसे केक के अंदर, डेजर्ट में, शर्बत में, बहुत तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं हमारा स्ट्रॉबेरी क्रश बन की तयार है, जो हमने फ्रेश स्ट्रॉबेरी में से बनाया है आप इसे बनाए और अपने अनुभू मेरे साथ जरूर शेयर करें